नमस्कार दोस्तों मैं अकले स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने चेनल AKB मीडिया में एक बार फिर से दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सौथ के उन दस सूपरिश्टार के बारे में जिनकी फिल्मों ने बॉक्स ओफिस पर सबसे ज़्यादा कमई करके रिकोर्ड बनाए हैं तो शली ये दोस्तों सुरुवात करते हैं देखते रहिएगा पूरा वीडियो साथ ये साथ कमेंट करके बताईएगा कि इन सभी एक्टर्स में आपका फेवरेट सूपरिश्टार कोन है तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें नंबर दस की तो नंबर दस पर है जूनियर एंटियार जियां दोस्तों एंग टाइगर के नाम से महसूर जूनियर एंटियार यानि की रंदमूरी तारक रामाराओ इनकी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म है अर्विन सामेथा वीरा रागवा जो फिल्म आई थी 2018 में आपको बता दोस्तों फिल्म एक एक संपेक्ड मूवी थी और इस फिल्म ने वल्ड वाइड मार्केट में टोटल कमाई की थी 155 करोड रुपे की और ये फिल्म उनके करियर की अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन चुकी है वही दोस्तों बात करें नंबर 9 की तो नंबर 9 पर है तमिल सुपरिश्टार यानि कि थाला अजित कुमार दोस्तों थाला अजित कुमार के करियर में वेसे तो धेर सारी ब्लोकबश्टर फिल्म में है लेकिन उनके करियर की सबसे ज़्यादा कमई करने वाली फिल्म है विस वासम फिल्म ने वर्ड वाइड मार्केट में टोटल कमई की थी 210 करोड की और ये फिल्म वोक्स ओफिस पर हो चुकी थी ब्लोकबश्टर हिट वही दोस्तो बात करें नमबर आठ की तो नमबर आठ पर है तेलगू के सूपर इस्टार यानि की मेगा पावर इस्टार राम चर राम चरन को बेश्ट एक्टर का नेशनल आवाड भी मिला था बता दे दोस्तो रंगास थलम फिल्म ने वर्ड वाइड मार्केट में टोटल 215 करोड की कमई की थी और ये फिल्म राम चरन के करियर के सबसे ज्यादा कमई करने वाली फिल्म बनी होई है वही दोस्तो बात कर नंबर 6 की तो नंबर 6 पर है रोकिंग इस्टार यस जो की पहले तो थे सिर्फ कनाडा सूपर इस्टार लेकिन आज के समय में इनकी फेन फोलोइंग पूरी दुनिया में है जो की रिलिज हुई थी 2018 में और फिल्म का बजट लगभग 80 करोड रुपे का था लेकिन दोस्तो सांदार फिल्म होने की वज़े से इस फिल्म को पांच भासाओं में रिलिज किया था और इस फिल्म को पांचो भासाओं में पबलिक की तरफ से काफी अच्छा रिस्पोंस मिला था और इस फिल्म ने वर्ल्ड वाइड मार्केट में टोटल कमई की थी 233 करोड रुपे से बिए ज़्यादा की आपको बताते दोस्तों ये फिल्म ये इसके करियर की सबसे बड़ी ब्लोकबश्टर फिल्म है साथ ही साथ ये मूवी कंणाडा इंडश्टी की भी सबसे ज़्यादा कमयी करने वाली फिल्म बनी हुई है वही दोस्तों बात करें नंबर 5 के तो नंबर 5 पर हे तेलगू सुपरिश्टार महज बाबु सर के फिल्म जहां दोस्तों तेलगू इंडरेश्टी के सबसे हिंडसम एक्टर महज बाबु सर उन्होंने अपने करियर में धेर सारी ब्लोकबस्टर फिल्में दी है लेकिन उनके करियर की सबसे ज़्यादा कमई करने वाली फिल वही दोस्तो बात करें नंबर चार के तो नंबर चार पर है तेलगू इंडेस्टी के एक उर बड़े सूपरिश्टार यानि कि इस्टाइलिस इस्टार अल्लू अर्जुन दोस्तो अल्लू अर्जुन है कैसा नाम जिनके फैन फूलिंग सिर्फ तेलगू ओडियंस में ही नही मलियालम ओर्जन में भी है साथ इसाथ तमिल ओडियंस में भी और खास करके हिंदी ओडियंस में आपको बता दे दोस्तो आला वेकुंटा पुर्मोलो फिल्म ने वर्ल्ड वाइड मार्केट में 270 करोड रुपे से भी ज़्यादा की कमई की थी और ये फिल्म 2020 की आप तक की सबसे ज़्यादा कमई करने वाली फिल्म भी है साथ इसाथ अल्लू अर्जुन के करियर की भी सब भी फिल्म में बॉक्स ओफिस पर बड़ी ब्लोग बश्तर रही मतलब कि उनकी फिल्में आज के समय में ओपनिंग डे के रिकोर्ड भी बनाती है साथ इसाथ लाइफटाइम कलेक्शन भी 200 करोड से तो ज़्यादा का रहता है लेकिन दोस्तो बात की जाए विजे के करि वाली फिल्म बनी साथ इसाथ 2019 में तमिल इंडेस्टी की भी सबसे ज़्यादा कमई करने वाली फिल्म रही थी वही दोस्तो बात करें नंबर दो की तो नंबर दो पर है थलाईवा रजने कांसर जिनकी फिल्में बोक्स ओफिस पर यूं समझिया कि तोफान खड़ा कर देत और ओपनिंग डे के मामले में तो सभी रिकोर्ड भी तोड़ देती है विसो दोस्तो रजनिकांसर ने अपने करियर में धेर सारी ब्लोक्बश्टर फिल्में दी है इतनी ब्लोक्बश्टर फिल्में जितनी साथ इंडियन सिनेमा में किसी और सुपरिश्टार के फिल्म ने लिच किया गया थो और इस फिल्म ने पाँचो भासाओं में वर्ल्ड वाइड मार्केट से 800 करोड रूपे से भी ज़्यादा की कमई की थी और ये फिल्म तमिल इंडश्टी के अब तक की सबसे ज़्यादा कमई करने वाली फिल्म साथ ही साथ रजनिकांसर के भी करियर की सब से ज़्यादा कमई करने वाली फिल्म बनी हुई है वही दोस्तों बात करें नंबर वन की तो साथ आप सबको पता है कि नंबर वन पे कौन सी फिल्म है जहां दोस्तों तेलगु इंडश्टी की सबसे ज़्यादा कमई करने वाली फिल्म है बाहु बले टू जिस फिल्म को ड इंडिया में 5 भासाओं में रिलिज किया था और दोस्तों इस फिल्म ने 5 भासाओं में वर्ल्ड वाइड मार्केट से टोटल कमई की थी 1810 करोड रुपे बता दो दोस्तों बाहू बली 2 ने सिर्फ हिंदी वर्जन से ही 500 करोड की कमई की है जो के आज तक कोई बोल्योड की फ पिल्मों के बॉक्स ओफिस कलेक्सन देखने के लिए मेरे और आपके इस चैनल एके भी मेडिया को सब्सक्राइब करना ना भूले